हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Moto G8 power lite Android mobile phone में आप जो है bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग problem को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आप अपने bluetooth को जो है किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं ना, तो आपके bluetooth के पेज पर जो है कीप्स स्टॉपिंग लिखा हुआ आ जाता है। ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए आपको bluetooth को बंद कर देना है। अपने मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, एयरप्लेन मोड को आपको है ना 5 से 10 सेकंड आपको चालू रखना है, इसके बाद बंद कर देना है। ये एक छोटा मोटा सॉल्यूशन होता है, इसे आप जो है एक बार करके देखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों इस बार मैं आपको कुछ और भी प्रोसेस बताता हूँ। देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है। कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है वो प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन में जो है ना bluetooth की कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको है ना सबसे नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम का, सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे भी टैप करना है। अब इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलता है reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे टैप करना है। तो ये आप तीनों सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, bluetooth, ठीक है। ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग में पहले से ही इंक्लूडिंग रहती है, ठीक है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो अगले पेज में आपको सबसे ऊपर लिखा हुआ मिलेगा रीसेट ऑल नेटवर्क सेटिंग, आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है, ठीक है। तो नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा network setting have been reset, ठीक है। इस तरीके से आप मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का सिस्टम जो अपडेटेड ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके मोबाइल फोन का सिस्टम जो अपडेटेड है या नहीं आपको कैसे चेक करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का ना इंटरनेट आपको चालू रखना है। इंटरनेट चालू करने के बाद आपको जो है मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट, तो नीचे ऑप्शन शो हो जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा और सिस्टम अपडेट को टैप करना है। तो सिस्टम अपडेट के इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड एंड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ आपको देता है तो आपको उसे टैप करना है। इससे आपके मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपकी bluetooth की कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना है क्या कि आपको अपने फोन को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फोन के साइड में जो पावर बटन है इसे दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इस पेज में रीस्टार्ट का यह ऑप्शन मिलता है, आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो है ना ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है ना तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए मोबाइल फोन हैंग करता है, bluetooth में कीप स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है, इससे बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो मोबाइल फ़ोन को आपको रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑप्शन, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अंदर आपको सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset का, इसे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आपको जो है ना किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर देना है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। तो ये जितने प्रोसेस मैंने आपको बता दिए सारे प्रोसेस आप फॉलो कीजिए तो आपके bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।